Hello and Welcome to TV का पटाका Well दोस्तों, बिग बोस के घर के अंदर जो भी होता है उस पर सोशल मीडिया में बवाल मच ही जाता है जाहिर है कि घर के अंदर बंध हर एक कॉंटेस्टेंट अपनी अपनी फील्ड का सिलेबरिटी है तो उनके फैंस को आपस में भिड़ने की तो जरुरत बहुत जादा पड़ जाती है क्योंकि हर कोई अपने कॉंटेस्टेंट को अपने फेवरिट सिलेबरिटी को नंबर वन जो बताना चाहता है लेकिन इस बात से किसी की इमेज पर सवाल उठे तो फैमली मेंबर्स को जवाब देने सामने आना ही पड़ता है और ऐसा ही कुछ हुआ प्रियंका चाहर चौधरी के साथ भी जी हाँ उनके एक क्लिप को सोचल मीडिया पर जम कर वाइरल किया जा रहा है अपने फैमली स्टेटस के बारे में जूट बोलती हुई प्रियंका पकड़ी गई है और जम कर ट्रोल हो रही है जिसके बाद उनके भाई को सामने आकर सफाई देनी पड़ी है दोस्तों आपको बता दें कि बीते एपिसोट में एक्ट्रेस सिम्मी गरेवाल ने बिग बॉस दीजन सोला के घर के अंदर शिरकत की थी जहां उन्होंने सभी सदस्यों से उनकी चॉइस को लेकर सवाल पूछे थे जब प्रियंका से फेम, पैसा, शोहरत और प्यार में से किसी एक को चुनने के लिए कहा गया प्रियंका ने बिना समय गवाई प्यार को चुना लेकिन साथ ही ये भी कहा कि पैसा तो लाइफ के लिए जरूरी है ही क्योंकि मैं बहुत कमाना चाहती हूँ ताकि जो मेरी दीदी हैं, जिनके पास बहुत कम पैसे हैं उनके बच्चों की पढ़ाई एक अच्छे स्कूल में करा सकू प्रियंका का ये वीडियो शिफ के फैंस ने ट्विटर पर वाइरल कर दिया इसके साथ ही प्रियंका के एक पुराने इंटरव्यू के क्लिप को मर्ज किया गया प्रियंका बता रही हैं कि वो अगर अक्टरस ना होती तो आर्मी जोइन करती क्योंकि उनकी बहने और भाई भी आर्मी में हैं उनके लाइफ सौर्टिड होती है उने देख कर अच्छा लगता है ऐसे में उनके भाई योगेश ने इस बात पर सफाई देते हुए कहा है कि हम छे भाई बहन है मैं सबसे छोटा हूँ मनिशा दी, सुमन दी, परी दी, प्रीती दी और विकास विकास सुमन दीक और प्रीती दी आर्मी में है यहां पर दी हमारी सबसे बड़ी बहन की बात कर रही है मनिशा दी जो कुछ साल पहले अपनी पती से अलग हो चुकी है यह क्लारिफाइ करके मैं खुश हूँ लव यू परी दी दोस्तों क्या कहेंगे आप हमें अपने व्यूस कॉमेंट करके जरूर बताएं वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूले